करते थे जागते रहो जागते रहो अब चौकीदार पूरे हिंदुस्तान के सरकारी बैंकों का पैसा अमीरों को दे के कहते हैं भागते रहो भागते रहो भागते रहो हम तो सोचे थे चौकीदार निकलेगा चौकन्ना यह निकला बिल्कुल निकम्मा और आज मोधी साफ जा मुद्दों से भाग रहे हैं अब दो करोर नौकरियों की बात नहीं होती अब गंगा साफ करने की बात नहीं हो रही उन 304 संकल्पों की बात नहीं हो रही 15 लाग गरीड की जेब में बात नहीं नहीं हो रही अब रास्ट्रभाद की शरन में चले गए हैं और रास्ट्रभाद झारी सक्ते हैं जिनों ने सारी सरकारी कंपणियां मारके अम अमबानी और अडानी को लका दी कि मैं दंके की चोट पे कहता हूं है कि इन्हों प्रफट ने पी एसनल को मार के पांच लाग पचास हजार करोड रुपे की कंपनी का जो कॉंट्रेक्ट है एक फोर जी जो सरकारी कहना चाहिए था सरकार को मुनाफाना चाहिए था वो जी ओ दन दनादन को दे दिया और फोटो के चाहिए एड़िजमेंट की दन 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 नोट बंदी रात को अनाउंस की उसवेरे पे टीम के साथ फोटो के चाहिए आज मोदी जी को बताना चाहता हूँ राष्टरबाद की बात करते हो मोदी साहब तो सुनो इस देश के उपर चौशट साल में पचास लाग करोड रुपया करजा था तुमारे सारे चार साल में 35 लाग करोड करजा बढ़ा दिया तुमें पहले एक साल में आसतन साथ से सतर हैर करोड रुपया करजा बढ़ता था अब तुमारे इस कारे काल में 6 लाग से उपर 30 साल भारत के सर के उपर करजा बढ़ रहा है तुमने बड़ी बड़ी संस्ताइं डी आडियो एच एल जो फौज के निर्वान के लिए मशूर मानी जाती थी जिन्होंने प्रिथ्वी बनाई जिन्होंने आकाश बनाई यह सब मजाल्ज हैं जिन्होंने अग्नी बनाई न के हक को मारके 60-60 अजार करोड के कॉंट्रैक्स तुमने अमबानी और अडानी को दे दिये मिसाइल बनाने के कॉंट्रैक्ट तुमने अबानी यह बनाई यह यizer को दे दिये तुमने इनको 1240 एकर जमीन 40 करोड़ की थी सीमेंट प्रांट लगाने के लिए और इन्होंने 5000 करोड की बेच दी बगैर सीमेंट प्लांट लगाए तुम इन बातों से मुकरते हो 17 लाग करोड रुपया एंपी हो गया है कि सरकारी बैंकों का पैसा लेके अमीर भाग गए सुप्रीम कोट ने बाजू मरोड के सारा शिरी से पैसे लिये वापिस सुप्रीम कोट नहीं अम्बानी को घुरा अम्बानी ने 5000 करोड वापिस किये या बात है कि 17 लाग करोड रुपय लेके ये चले गए सिर्फ सरकारी बैंकी है प्राइवेट बैंक से 10% रुपया गया है तोनों पार्टियों ने करजे माफ किये है कि तुम ने हमीरों के 35,25,000 करोड माफ किए इंसेंटिव के नाम पर और कॉंगर्स ने 72,000 करोड रुपया गनी किसानों का माफ किया है तुम बात करते हो राश्ट्र भक्ती की ये आंकड़े है मेरे पास होडिसाँ ये आंकड़े है मेरे पास पे टीम मुनाफ़े में SBI डूब रहा है जीओ मुनाफ़े में PSNL डूब रहा है प्राइवेट ऐरलाइन मुनाफ़े में और इंडियन ऐरलाइन डूब रही है तुम बता दो तुम ही कहते थे ना ना खाऊंगा ना खिलाऊंगा रे चम के खाया और डटके खिलाया, तुमने ठोक के लूटा, और किसी में विरोध किया तो तुमने डटके कूटा, तुमने लोग तंतर को डंडा तंतर बना दिया, खुंडा तंतर बना दिया, ट्रोल तंतर बना दिया, भै तंतर बना दिया, भै के उपर राज कर रहे हो तुम, पहले हिंद तो इस देश को डिवाइड करते थे और राज करते थे और ये देश वोट डालेगा काले अंग्रेजों से मुक्त होने के लिए उन्हें इस देश को अमीरों का खुलाम बना दिया 99% घरम के बाहर चोकीदार में खड़ा होता नहीं अभी मेरी बोलने की बारी है गुरू पहले ये जवाब दें ये जवाब दें इन बातों का इन बातों का कोई जवाब हो तुमने और तो और जो नौकरियां भी थी उनका ठेका भी अम्बानियों को दे दिया क्योंकि अम्बानियों ने जो भी कॉंट्रेक्ट लिए उस किवारी में एक करोड़ दस लाद नौकरियां गई तुमने कहा मेरी 8.2 जी डीपी है और नौकरी A MATaction 2 जीडीपी, जी阜 innovation तुमने सब कहा था पांत साल यह कोरोड़ एक साल में और यह कैसे ऑगया कि चाइना की जीडीपी उस सिक्स seguга правильно हुआ है और शाइना 65 मिलियन जोग दे रहा है पांच साल में एक दिन में 35 हजार नोकरी दे रहा है और वो भी तुम वहां से मैनुफैक्चरिंग करा रही हो कहां की राश्टर भक्ति है तुमारी देश को बांट रहे हो मंदिर के नाम पे मसजिद के नाम पे साउज को तुमने इलेक्शन का जरिया बना लिया मोदी जी की आर्मी। पहले आतंकी हमले होते थे। तो हजूर एस्टीफे देते थे। शिवराज पाटल साब ने दिया, विलासराओ देश्मुक्जी ने दिया। अब आतंकी हमले होते हैं, तो तुम वोट मांगते हो। चा कि रोजगार की बात करो ना मंदिर की बात हो ना मस्जिद की बात हो प्रजा बेरोजगार है पहले मेवालों की बात हो किसान की पगड़ी की बात हो औरत के सम्मान की बात हो घरीद की रोटी की बात हो ना राम मिला ना रोजगार मिला हर गली में मुबाइल चलाता हुआ एक बेरोज़कार मिला और आज मैं दंके की चोट पे आपको कह रहा हूं तुझे फकीर कहूं या गंगा तुझे फकीर कहूं या गंगा तुझे भाशनवीर कहूं या तंगा अरे तेरे रूप अनेक है भाईया तु पहरूपिया रंग बिरंगा बहरूपियो हो मुखोटा उतर गया है पुरे ब्रह्मांद में शोर है कि जमी पे ही नहीं आकाश और पाताल में भी चौकीदार चोर है मिजाइलों का तुमने ठेका इनको दे दिया हैं जमीने तुमने बेच डाली बैंक तुमने लूट डाले सरकारी कंपनिया तुमने बंद कर दी और अब तुम राष्ट् दुकान थी मोदी जी ने खोद के निकाला हिंदुस्तान जब तुम पैदा नहीं हुए थे तो संबिदान रच दिया था मेटकर साब ने जब तुम चड़ी में थे मोदी साब तो यहां चले गए थे अंतरिक्स में बागरा डैम बन गया था ग्रीन रेवलूशन आ गई थी बंद करो अपना कूड प्रचार और ना जाओ अब तुम शरण में राष्ट्रवाद के क्योंकि तुम राष्ट्र विरोधी हो राष्ट्रभक्त किसी तरह से भी नहीं हो तुम बाताएं कि राजू कान्ट